क्या आप gallery के photo को pdf बनाना चाहते हैं? क्या आप जानना चाहते हैं कि कैसे अपने गैलरी में जो photo है, डॉक्यूमेंट है, उसे डायरेक्ट जो है एडोब स्कैन में pdf बनाकर सेव कर लें? तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप आसानी से कैसे gallery के photo को आप pdf बना सकते हो। सो इस वीडियो को पूरा देखिए। So guys, I am FIROZ BADSHAH, you are watching our YouTube channel FIROZ BADSHAH Art. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में एडोब स्कैन ऐप को डाउनलोड करके आप इसमें जीमेल से लॉगिन कर लेंगे, यानी अकाउंट इसका बना लेंगे आप एडोब स्कैन में। इसके बाद आप यहाँ पर क्या करेंगे, आपके सामने इस तरह से कैमरे ओपन हो जाते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, अपने gallery के photo को pdf बनाने के लिए आप यहाँ पर क्या करेंगे, आपके सामने यहाँ पर शो करा होगा, आप यहाँ पर देख लेंगे जो कि यहाँ पर एक आइकन शो करा होगा गैलरी का। आप इस पर क्लिक करके, क्लिक करने के बाद आपके सामने शो करा होगा जो कि कह रहा है allow Adobe Scan to access photo and media on your device. आप यहाँ पर क्या करेंगे, अलाउ दे देंगे। अलाउ देने के बाद आपके सामने आ जाएगा आपकी गैलरी के सभी फोटोज जो कि यहाँ पे शो कर रहा होगा। यहाँ पर दिख रहा होगा आपका डॉक्यूमेंट्स वगैरह, जैसे कि मेरा यहाँ पर दिख रहा होगा आपके सामने। मैं क्या करता हूँ, इस डॉक्यूमेंट का मैं pdf बनाना चाहता हूँ तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। आपको भी क्लिक कर देना है। जितना भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं आप इस तरह से सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर क्या करेंगे, साइन टिक पर क्लिक करेंगे ऊपर में। जैसे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह आ जाएगा। और इसके बाद आपके सामने शो करेगा इस तरह से। आपको यहाँ पर कुछ नोटिफाई किया जाता है कि कैसे आप इसे स्लाइड कर सकते हैं इस तरह से। इसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, अगर आप चाहते हैं एडजस्ट करें तो आप एडजस्ट भी कर सकते हैं। जैसे कि आपके सामने यहाँ पे दिख रहा होगा, साइड में ब्लैक ब्लैक सा यहाँ पर दिख रहा होगा, ऊपर में और नीचे में भी यहाँ पर दिख रहा होगा। इन सभी को क्रॉप करके अच्छा से बनाना है इस डॉक्यूमेंट को pdf में। तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, आपके सामने यहाँ पर शो कर रहा होगा, इस तरह करेंगे तो क्रॉप का एक ऑप्शन आ जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने आ जाएगा ओरिजिनल आपका pdf यानी कि डॉक्यूमेंट। इसके बाद आप यहाँ पर इस तरह से अपने हिसाब से एडजस्ट करेंगे। करने के बाद आपके सामने शो कर रहा होगा इस तरह से हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। राइट का एक आइकन होगा, आप ऊपर में क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने इस तरह से हो जाएगा, जो कि बहुत ही बढ़िया यहाँ पर दिख रहा होगा आपको pdf बन रहा है, जो कि यहाँ पे दिख रहा होगा। पहले के मुकाबले अभी डॉक्यूमेंट बहुत ही अच्छा दिख रहा होगा आपको। और भी एक है जो कि यहाँ पे शो कर रहा होगा, इसको भी मैं सुधार कर दिखाता हूँ। क्रॉप पर क्लिक करके आप क्रॉप करेंगे, जो कि यहाँ पर क्रॉप है, क्रॉप पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप इसको भी इस तरह से अपने हिसाब से सुधार देंगे, इसको इस तरह करके आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं कर रहा हूँ।
इस तरह आप जो है क्रॉप कर लेंगे। क्रॉप करने के बाद ऊपर में शो कर रहा होगा राइट का एक आइकन, यहाँ पर दिख रहा होगा ब्लू में, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने शो कर रहा होगा, जो कि बहुत ही बढ़िया यहाँ पर डॉक्यूमेंट शो कर रहा होगा। ओरिजिनल दिख रहा होगा आपको इस तरह से, कोई भी आपको नहीं लग रहा हो कि फोटो खींचा हुआ है, आप यहाँ पर देख लेंगे। इस तरह हो जाने के बाद अगर आप चाहते हैं इसमें फिल्टर वगैरह लगाएं तो यहाँ पर देता है आपको एडोब स्कैन कि आप यहाँ पर रोटेट भी कर सकते हैं। अगर आपका ये डॉक्यूमेंट रोटेट यानी उल्टा से खींचा गया हो तो आप इस पर क्लिक करके इसे घुमा भी सकते हैं इस तरह से, जो कि आपके सामने यहाँ पर शो कर रहा होगा, ये घूम रहा है, आप यहाँ पर देख लेंगे। इस तरह करके घुमाते जाएंगे तो घूमते जाएगा। आप अपने हिसाब से इसे सीधा कर सकते हैं। इसके बाद रिसाइज का एक ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करके इसे रिसाइज भी कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे छोड़ भी सकते हैं, जो कि यहाँ पर साइज बहुत सारे यहाँ पर दिए जाते हैं, आप यहाँ पर देख लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर क्या करेंगे, शाइन टिक पर क्लिक करके इसे सेव करेंगे। इसके बाद आपके सामने बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शंस दिख रहे होंगे, filters, clean up, makeup, delete, बहुत सारे यहाँ पर दिख रहा होगा। अगर आपका यह डॉक्यूमेंट एक से ज़्यादा हो चुका है, अगर आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो आप डिलीट पर क्लिक करके इसे हटा भी सकते हैं। अगर आप इस डॉक्यूमेंट का नाम डालना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करके आप इसका नाम भी डाल सकते हैं। जैसे कि नाम डाल देता हूँ, मैंने यहाँ पर नाम डाल दिया है। इसके बाद आप रीनेम पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने इसका नाम भी चेंज हो जाता है, जो कि यहाँ पर दिख रहा होगा। अब इसे क्या करना है, सेव करना है इस फोटो को, यानी ये डॉक्यूमेंट आपने बनाई है इसका आप PDF बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको यहाँ पर सेव वाले बटन पर क्लिक करना है, जो कि यहाँ पे दिख रहा होगा सेव बटन, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने शो कर रहा होगा सेविंग एज PDF, जो कि ये PDF में सेव हो रहा है। आपको यहाँ पर वेट करना है और यहाँ पर एंजॉय एडोब स्कैन का आता है तो आप यहाँ पर नो thanks पर क्लिक करके इस तरह से देख लेंगे कि आपका यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड हो रहा है या नहीं। अगर आपका इंटरनेट यहाँ पर बंद होगा तो यहाँ पर इस तरह से अपलोड नहीं होगा और आपके सामने यहाँ पर दिख रहा होगा मेरा अपलोड हो चुका है। आप कभी भी इसको अगर आप हटा देते हैं इस तरह से और ओपन करते हैं तो आपका यहाँ पर PDF file मिल जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं और आप यहाँ से कहीं पर भी आप शेयर कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, आपको इस डॉक्यूमेंट को निकालना है तो आप यहाँ पर क्लिक करके इस आइकन पर क्लिक करेंगे, होम वाले आइकन पर, और आपके सामने आपका सभी PDF आ जाएंगे, जो कि यहाँ पर दिख रहा होगा। मैंने आपके सामने ये वाले बनाए हैं तो यहाँ पर दिख रहा होगा PDF है। आप इसे जूम भी करके देख सकते हैं, जो कि यहाँ पर दिख रहा होगा बहुत ही बढ़िया यहाँ पर बना है। आप इस तरह देखेंगे नीचे वाला भी शो करा होगा, जो कि ये भी बहुत ही बढ़िया है। तो इस तरह जो है आप आसानी से अपने फ़ोटो डॉक्यूमेंट को PDF में बना सकते हैं बड़ी आसानी से, जो कि gallery के फ़ोटो वीडियो को आप आसानी से PDF में बदल सकते हैं। तो मैं आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you so much.